हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। आज की हमारी क्लास रहने वाली है MATHS PEDAGOGY की, जिसमें हम लोग करने वाले हैं पंद्रह क्वेश्चंस और सारे के सारे क्वेश्चंस काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं आपके एग्जाम दृष्टिकोण से। तो जितने भी लोग इस समय सेशन से जुड़ चुके हैं सभी लोग क्लास को शेयर कर दीजिए अपने साथी मित्रों के पास में और वीडियो को लाइक कर दीजिए। ये सभी हम वही क्वेश्चन कर रहे हैं जो आपके एग्जाम में पूछे जाने की काफ़ी ज़्यादा संभावना रखते हैं। उम्मीद है आप लोग सही आंसर कर लेंगे, अगर नहीं कर पा रहे हैं तो आपको और ज़्यादा प्रैक्टिस करने की ज़रूरत है। पहला क्वेश्चन आपके सामने, सभी लोग इसको पढ़िए और इसका आंसर देने की कोशिश कीजिए। देखिए पहला क्वेश्चन क्या है, लिखा हुआ है कि एक बालक को दशमलव में कठिनाई आती है, इस कारण वह प्रतिशत को भी ठीक से समझ नहीं पाता है। कोई एक बालक है जिसको दशमलव जानने में कठिनाई आ रही है, इस कारण वह परसेंटेज के क्वेश्चन भी सही से नहीं हल कर पा रहा है। आगे लिखा है, साथ ही गणित के अन्य प्रकरण भी कठिन लगने लगते हैं, इससे उसके अंदर गणित के प्रति भय उत्पन्न हो जाता है। भय का कारण है, आपको क्या बताना है कि भय का कारण क्या है? क्या गणित की संचयी प्रकृति है, या फिर प्रतीकात्मक भाषा का उपयोग है, या फिर सामाजिक प्रवृत्तियां हैं, या फिर उपरोक्त सभी हैं। तो आपको बताना है क्वेश्चन नंबर वन के लिए सही आंसर क्या रहने वाला है। फटाफट सभी लोग इसका आंसर कर दीजिए, बहुत अच्छा क्वेश्चन है और आपके एग्जाम में पूछा हुआ क्वेश्चन है। ऑप्शन नंबर वन इसका बिल्कुल सही है, गणित की संचयी प्रकृति। तो जिन लोगों ने ऑप्शन नंबर वन किया उनका सबका बिल्कुल सही माना जाएगा। चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर टू। आप अपने पास एक कॉपी और पेन रखिएगा, एक कॉपी के ऊपर नंबर डालिए एक से लेकर पंद्रह तक, और जो क्वेश्चन सही निकले सही का टिक लगाते हुए चलना, जो गलत हो जाए उसके सामने गलत का निशान लगाना। लास्ट में बताना कमेंट बॉक्स में कितने सही आप कर पा रहे हैं पंद्रह में से। तो दूसरा क्वेश्चन सभी लोग पढ़े और आंसर कीजिए। लिखा है, एक गणित शिक्षक का मानना है कि स्वाभाविक रूप से लड़के गणित में लड़कियों से अच्छे होते हैं। शिक्षक उचित दृष्टिकोण वाला है, नीति परक है, लिंग पक्षपाती है, या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। इस प्रकार के क्वेश्चनों की भरमार रहती है CTET के एग्जाम में और हर बार क्वेश्चन पूछा ही पूछा जाता है। लिंग से संबंधित, जेंडर से संबंधित क्वेश्चन आना ही आना है। तो फटाफट सभी लोग बताइए, अगर आपकी मैथ्स वीक है तो आपको MATHS PEDAGOGY में काफ़ी मेहनत करनी पड़ेगी, क्योंकि तीस नंबर की आएगी मैथ्स, जिसमें से पंद्रह नंबर से सत्रह नंबर तक के आपके क्वेश्चन जो है वो पेडागोजी के आते हैं, बाकी तेरह से चौदह क्वेश्चन आपके मैथ्स के भी आ सकते हैं। इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी। टीचर क्या है, लिंग पक्षपाती है। वो लिंग पक्षपाती इसलिए कह रहा है कि लड़के जो है मैथ्स में ज़्यादा अच्छे होते हैं लड़कियों की तुलना में। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर थ्री आपका ग्रेड अंकों से कैसे भिन्न है, यह प्रश्न है। आपको क्या बताना है कि जो ग्रेड होते हैं वो किस प्रकार से भिन्न है अंक से। ये जो प्रश्न है ये कैसा प्रश्न है, बंद अंत वाला है, या फिर मुक्त अंत वाला है, विश्लेषणात्मक है या फिर अपसारी है। फटाफट आंसर करना है आपको क्वेश्चन नंबर थ्री का। सभी लोग आंसर करते रहिए इस क्वेश्चन का क्या सही आंसर होगा। ग्रेड अंकों से भिन्न कैसे हैं? यह प्रश्न है, कैसा प्रश्न है? मुक्त अंत वाला है। कैसा है? मुक्त अंत वाला, यानी ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही है। जिन लोगों ने ऑप्शन नंबर बी कर लिया है उनका सबका बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, लिखा है गणित में अधिगम निर्योग्यता के आकलन का सर्वाधिक उचित तरीका है। फटाफट सभी लोग आंसर करिएगा। लिखा है गणित में अधिगम निर्योग्यता के आकलन का सर्वाधिक उचित तरीका क्या है? निदानात्मक परीक्षण हो जाएगा, उपचारात्मक परीक्षण है, सतत मूल्यांकन है या फिर ये सभी हैं। तो फटाफट सभी लोग बताइए क्वेश्चन नंबर फोर के लिए ऑप्शन नंबर कौन सा सही रहने वाला है। उम्मीद है आप लोगों ने आंसर कर लिया होगा। इस क्वेश्चन के लिए ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही हो जाएगा। गणित में अधिगम निर्योग्यता के आकलन का सर्वाधिक उचित तरीका है निदानात्मक परीक्षण, यानी ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर फाइव लिखा निम्नलिखित में से निदानात्मक परीक्षण के उद्देश्य हैं। क्या उद्देश्य हैं निदानात्मक परीक्षण के, आपको पता होना चाहिए क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट ये टॉपिक है। तो फटाफट इसके आंसर पढ़िए और बताइए सही आंसर कौन सा हो जाएगा क्वेश्चन नंबर पाँच के लिए। पहला ऑप्शन लिखा है अभिभावकों को प्रतिपुष्टि देना, दूसरा लिखा है बच्चों की प्रगति रिपोर्ट भरना, तीसरा लिखा है बच्चों की कमी और कमजोरियों को ज्ञात करना। तो बताइए इनमें से कौन सा ऑप्शन सही है। आंसर आपको यहाँ देख के देने हैं, क्या तीनों सही हैं, क्या दो और तीसरा सही है, क्या फिर पहला तीसरा सही है या फिर केवल तीसरा सही है। तो फटाफट आप लोग आंसर निकाल लीजिए इनमें से कौन कौन सा सही हो जाएगा क्वेश्चन नंबर पाँच के लिए। तो इस क्वेश्चन के लिए ऑप्शन नंबर जो है आपका सी वाला सही है, यानी कि पहला और तीसरा आपका सही है, अभिभावकों को प्रतिपुष्ट देना और बच्चों की कमियों और कमजोरियों को ज्ञात करना। ऑप्शन नंबर वन और थ्री आपका सही है, वन और थ्री ऑप्शन नंबर सी में, इसलिए आपका ऑप्शन नंबर सी जो है करेक्ट हो जाएगा। अगर क्लास अच्छी लग रही है तो एक बार सभी के साथ में वीडियो को शेयर कर दीजिए और नए जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, लिखा है दर्श को गणित सीखने में कठिनाई होती है, उसकी समस्या का समाधान है। तो फटाफट आंसर करते रहिए सभी लोग। इस प्रकार के क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे, यूनिक क्वेश्चन है जो आजकल आपके एग्जाम में बनते हैं या फिर बनने की संभावना रखते हैं। कोई है दर्श जिसको गणित सीखने में कठिनाई होती है, उसकी समस्या का समाधान क्या होगा? उपहार देना, दंड देना, कारण जानना या फिर अधिक गृह कार्य देना। अगर किसी बालक को गणित सीखने में दिक्कत हो रही है तो उसको आप क्या करेंगे? उपहार देंगे, उससे उसको गणित आ जाएगी? नहीं, ये गलत हो गया। दंड देंगे, उसको आप रोज मारेंगे, कूटेंगे, मुर्गा बना देंगे, ये भी गलत है। उसको अगर गणित नहीं आ रही है, अगर आप उसका कारण जानने की कोशिश करेंगे कि उसको गणित क्यों नहीं आ रही, क्या उसको टेबल नहीं आते हैं या फिर उसको प्लस माइनस करना नहीं आता है, तो ये सबसे सही आंसर है। कारण जानने की कोशिश कीजिएगा कि इस लड़के को मैथ क्यों नहीं आ रही, इसका कारण क्या है।
अगला जो है आपका ऑप्शन ऑप्शन नंबर डी था, अधिक गृह कार्य देना। अगर आप उसको अधिक गृह कार्य देंगे, इससे क्या उसको मैथ आने लग जाएगी? नहीं आएगी। तो ऑप्शन नंबर सी सबसे सही आंसर था। तो जिन लोगों ने ऑप्शन नंबर सी किया है क्वेश्चन नंबर सिक्स के लिए, उनका सबका बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन है, मूल्यांकन विधि का चुनाव करते समय शिक्षक को किस बात का ध्यान रखना चाहिए? मूल्यांकन विधि सभी को पता होगी। अगर मूल्यांकन विधि का चुनाव करना है तो शिक्षक को किस बात का ध्यान रखना है आपको यह बताना है। पहला ऑप्शन है छात्रों की रुचि का, दूसरा ऑप्शन है छात्रों के पारिवारिक वातावरण का, तीसरा ऑप्शन है मूल्यांकन साधन वैध होने चाहिए, या फिर इनमें से किसी का भी नहीं। तो सभी को आंसर करना है क्वेश्चन नंबर सात। कई बार क्वेश्चन पूछा गया है आपके एग्जाम में। फटाफट सभी लोग बताते रहिए, मूल्यांकन विधि का चुनाव करते समय शिक्षक को किस बात का ध्यान रखना चाहिए। क्वेश्चन नंबर सात के लिए ऑप्शन नंबर सी जिन लोगों ने कर लिया उनका बिल्कुल सही हो जाएगा, मूल्यांकन साधन वैध होने का। तो जिन लोगों ने ऑप्शन नंबर सी किया है उनका ही सही है, बाकी अगर आपने अदर कोई ऑप्शन सेलेक्ट किया है तो आपका क्वेश्चन गलत हो गया होगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आठ, लिखा है अंक गणित का शिक्षण महत्वपूर्ण है घरेलू कार्य करने के लिए या फिर व्यवहारिक उपयोग के लिए, व्यवसाय और मजदूरी के लिए, या फिर इन सभी कार्यों के लिए। तो फटाफट आंसर करते रहिए एक बार सभी लोग, बहुत अच्छा क्वेश्चन है और सबको पता भी होना चाहिए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आठ का सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी। अगर आपको अंक गणित सीखनी है या फिर अगर आपको अंक गणित आती है, आप अपने घर का कार्य कर रहे हो, व्यवहारिक कार्य कर रहे हो या फिर व्यवसाय है या फिर मजदूरी कर रहे हो, हर जगह आपको अंक गणित का प्रयोग देखने को मिल जाएगा। तो ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही है। जिन लोगों ने ऑप्शन नंबर डी किया था उनका सबका बिल्कुल सही हो गया होगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, लिखा है रेखा गणितीय आकृतियों के शिक्षण में सर्वप्रथम प्राप्य उद्देश्य है, यानी कि प्राप्त उद्देश्य क्या है। पहला ऑप्शन लिखा है ज्ञानात्मक है, दूसरा लिखा है अवबोधात्मक है, या फिर कौशलात्मक है, या फिर अनुप्रयोगात्मक है। क्वेश्चन नंबर नौ के लिए सभी लोग आंसर कीजिएगा एक बार, सही आंसर क्या रहने वाला है। रेखा गणितीय आकृतियों के शिक्षण में सर्वप्रथम प्राप्य उद्देश्य क्या हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नौ का ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, क्या हो जाएगा, कौशलात्मक हो जाएगा। जिन लोगों ने ऑप्शन नंबर सी किया था उनका सबका बिल्कुल सही आंसर यहाँ पे माना जाएगा। अगर आपको भी एक बार में अच्छे नंबर से CTET पास करने हैं तो आपको तुरंत डॉउनलोड करना है MASTER'S ADDA the learning app. यहाँ पर आपको मिलने वाला है हिमांशी मैम के फ्री नोट, जो कि सभी सब्जेक्ट के हैं, evs हो, हिंदी हो, साइंस हो, सोशल साइंस हो, सभी सब्जेक्ट के नोट्स आपको इस ऐप के ऊपर मिलने वाले हैं। और आपको साथ ही मिलने वाले हैं प्रीवियस ईयर के सभी पेपर विद आंसर की के साथ में। और एनसीईआरटी की जो आपकी बुक्स हैं क्लास थ्री से लेकर क्लास एट तक की हिंदी और इंग्लिश दोनों माध्यम में आपको इस ऐप के ऊपर उपलब्ध कराई गई हैं। तो अगर अभी तक आप लोगों ने ऐप डॉउनलोड नहीं किया है तो तुरंत डॉउनलोड कीजिए MASTER'S ADDA the learning app. अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर दस लिखा है गणित में मानसिक कार्य संबंधित है। सभी को बताना है गणित में मानसिक कार्य किससे संबंधित है।
गणित के सैद्धांतिक पक्ष से, या फिर गणित के व्यवहारिक पक्ष से, या फिर गणित के प्रायोगिक पक्ष से, या फिर इनमें से किसी से नहीं। तो आपको आंसर करना है क्वेश्चन नंबर दस के लिए। गणित में मानसिक कार्य संबंधित है, गणित के सैद्धांतिक पक्ष से है, गणित के व्यवहारिक पक्ष से है, या फिर गणित के प्रायोगिक पक्ष से, या फिर इनमें से किसी से भी नहीं है। क्वेश्चन नंबर दस के लिए ऑप्शन नंबर बी जिन लोगों ने किया उनका बिल्कुल सही हो जाएगा। क्या हो जाएगा? गणित के व्यवहारिक पक्ष से। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल ही सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ग्यारह, लिखा है स्कूली गणित में ज़्यादा जोर डॉट डॉट क्या है? पहला ऑप्शन लिखा है तथ्यात्मक ज्ञान पर दिया जाना चाहिए। जब आप विद्यालय में पढ़ने आते हैं तो जो आपकी विद्यालय की मैथ्स होती है, यह पूछा गया है कि किस पर ज़्यादा जोर देना चाहिए। क्या वो तथ्यपरक होने चाहिए, जो हम क्वेश्चन करें, सवाल लगाएं या फिर कुछ भी कर रहे हैं तो क्या वो मैथ्स कैसी हो, तथ्यपरक हो, या फिर प्रक्रियात्मक प्रवाह पर बल दिया जाना चाहिए, या फिर संकल्पनात्मक समझ पर बल दिया जाना चाहिए, या फिर उपरोक्त सभी पर बल दिया जाना चाहिए। तो आपको बताना है क्वेश्चन नंबर ग्यारह का सही आंसर क्या रहने वाला है। इन तीनों के ऊपर बहुत ही अच्छे तरीके से एक टीचर को समझाना है, चाहे वो तत्परक ज्ञान हो, चाहे प्रक्रियात्मक ज्ञान हो, कल्पनात्मक ज्ञान हो, सभी को उसको अच्छे तरीके से बताना ही पड़ेगा। इसीलिए ऑप्शन नंबर डी इसका सही है। जिन लोगों ने ऑप्शन नंबर डी कर लिया था उनका सबका बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर बारह, लिखा है एक अच्छा गणितज्ञ होने के लिए कौन सी विशेषता होनी चाहिए? क्या वो सूत्रों को याद करने वाला हो, या फिर समस्या समाधान की विधि उसको पता हो, या फिर उपरोक्त ए और बी दोनों उसको आने चाहिए, या फिर सभी अवधारणाओं को समझने, लागू करने और उनमें संबंध स्थापित करने की क्षमता हो। तो बताइए अगर कोई अच्छा गणितज्ञ है तो उसमें कौन सी विशेषता होनी चाहिए। क्वेश्चन नंबर बारह के लिए कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा आपके दृष्टिकोण से? उम्मीद है आप लोगों ने आंसर कर लिया होगा। इस क्वेश्चन का सही आंसर ऑप्शन नंबर डी है। एक अच्छा गणितज्ञ होने के लिए सभी अवधारणाओं को समझना, लागू करना और उनमें संबंध स्थापित करना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है। तो जिन लोगों ने ऑप्शन नंबर डी कर लिया उनका सबका बिल्कुल सही हो गया होगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तेरह, लिखा है प्राथमिक स्तर पर क्षेत्रफल की अवधारणा को समझाने की शुरुआत की जा सकती है। क्या वो नोटबुक, पाठ्य पुस्तक, पेंसिल बॉक्स आदि की किसी वस्तु के क्षेत्रफल की तुलना करके, या फिर क्षेत्रफल के सूत्रों को स्पष्ट करके, या फिर लंबाई चौड़ाई की मानक इकाइयों का प्रयोग करके, या फिर बच्चों को अधिक से अधिक अभ्यास करवाकर। तो बताइए इनमें से कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा क्वेश्चन नंबर तेरह के लिए। प्राथमिक स्तर सभी को पता होना चाहिए, वन से लेकर के जो फाइव तक की क्लासें होती हैं उसको हम प्राथमिक स्तर कहते हैं। इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, नोटबुक, पाठ्य पुस्तक, पेंसिल बॉक्स आदि की किसी वस्तु के क्षेत्रफल की तुलना करके। तो ऑप्शन नंबर ए जिन लोगों ने कर लिया है उनका बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चौदह, लिखा है बच्चों में गणना करने की शक्ति को बढ़ाया जा सकता है कक्षा में क्रियाशील गतिविधियों का आयोजन करके, अवधारणा को स्पष्ट करके, या फिर ए बी दोनों तरीकों से, या फिर उपरोक्त में से कोई भी नहीं। तो आपको यह बताना है कि बच्चों में गणना करने की शक्ति को किस प्रकार से बढ़ाया जा सकता है।
बहुत ही आसान क्वेश्चन है, सभी लोग इसका आंसर भी दे ही देंगे। कक्षा में क्रियाशील गतिविधियों का आयोजन जो है हमें करना है, जिससे क्या होगा, बच्चों में गणना करने की शक्ति अपने आप ही बढ़ जाएगी। तो जिन लोगों ने ऑप्शन नंबर ए कर लिया था क्वेश्चन नंबर चौदह के लिए, उनका सबका बिल्कुल सही माना जाएगा यहाँ पर। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पंद्रह, यानी कि अंतिम क्वेश्चन है, और आप लोग सही आंसर देने की कोशिश जरूर कीजिएगा। क्वेश्चन पढ़ते हैं, लिखा है कक्षा तीन की गणित की अध्यापिका विमला प्रकाश बच्चों को प्रेरित करती है कि बिंदुओं के ग्रिड पर आकृतियां बनाएं, इससे बच्चों की रुचि का विकास होगा, अवलोकन का विकास होगा, समरूपता की समझ विकसित होगी या फिर क्रियाशीलता का विकास होगा। कक्षा तीन की गणित के अध्यापिका हैं विमला प्रकाश, वो क्या कर रहे हैं, प्रेरित करती हैं कि बिंदुओं के ग्रिड पर आकृतियां बनाएं, इससे बच्चों की क्या समझ विकसित होगी, आपको ये बताना है। तो फटाफट सभी लोग इसका आंसर कीजिए कमेंट बॉक्स में, आप लोग बताना इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी सही है, समरूपता की समझ विकसित होगी। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही है या फिर नहीं, आप लोग जरूर बताना कमेंट बॉक्स में। अब हम बात करते हैं MASTER'S ADDA the learning app की। यहाँ पर आपको अभी हमने बताया था फ्री नोट्स मिलने वाले हिमांशी मैम के हैं, किसी भी सब्जेक्ट के, हिंदी और इंग्लिश दोनों ही माध्यम में। तो जिनको भी पढ़ने हैं फ्री नोट्स हिमांशी मैम के, वो डॉउनलोड कर सकते हैं MASTER'S ADDA the learning app, यहाँ पर जाकर के आप पढ़ सकते हैं। साथ में आपको प्रीवियस ईयर के पेपर दिए गए हैं जो आंसर की के साथ में है। यूट्यूब पर होने वाली क्लास की पीडीएफ भी यहीं पे मिलती है और बेहतरीन नोट्स हैं, जिनको भी बाय करने हैं वो लोग यहाँ पर जाकर के बिल्कुल ही कम कीमत पर अपने नोट्स बाय कर सकते हैं और अपनी तैयारी अच्छी तरीके से कर सकते हैं। और एनसीईआरटी की किताबें मौजूद हैं कक्षा तीन से लेकर के कक्षा आठ तक की, हिंदी और इंग्लिश दोनों माध्यम में। तो मिलेंगे आपको अगली क्लास में, जब तक आप लोग पढ़ते रहेगा, स्वस्थ रहेगा, मस्त रहेगा और तैयारी अच्छी तरीके से करते ही रहिएगा। धन्यवाद, बाय बाय।